तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी इंजीनियरिंग करना चाह रहे हैं या अपना करियर इंजीनियरिंग में बनाना चाह रहे हैं तो ये चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि सारी जानकारी इंजीनियरिंग की, उनसे संबंधित कॉलेजेस, कोर्सेज या करियर की यही आपको सबसे पहले मिल जाए। साथ ही साथ दोस्तों मैं भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी भला हो जाए। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसे यूनिवर्सिटी की, इंस्टीट्यूशन की जो इनिशियली तो मैं सच्चाई बताऊं तो मेडिकल के लिए फेमस हुआ करता था, लेकिन आज वो यूनिवर्सिटी तमाम कोर्सेज कंडक्ट करवा रही है और इसीलिए हम इंजीनियरिंग कोर्सेज की भी बात यहाँ इसमें करने वाले हैं। जी पीछे आप देख पा रहे होंगे NIMS यानी national institution of medical sciences, ये नाम है और ये अब यूनिवर्सिटी हो चुकी है। 2008 में स्टैब्लिश्ड हुई ये जयपुर में, बड़े से बड़े कैंपस में नाम आता है या यूनिवर्सिटी में नाम आता है और 500 से ज़्यादा कोर्सेज ये कंडक्ट कराते हैं। तो हम उन 500 कोर्सेज की बात तो नहीं करने वाले, लेकिन इंजीनियरिंग की हर एक कोर्सेज की हम बात यहाँ पे करेंगे ताकि आप अगर फोकस कर रहे हैं राजस्थान में जयपुर से इंजीनियरिंग करना तो इसको टारगेट करना है या नहीं करना है ये तो बाद में आपको समझ में आएगा सारी चीज़ों के बाद। इसके अलावा अगर आपकी प्रोफाइल के आधार पर आप चाहते हैं कि हम बताएं क्या बेस्ट आपके लिए होगा तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म है जिसको फिलअप करिए और आपकी प्रोफाइल के आधार पर क्या बेस्ट होगा आपके लिए ये हम बताएंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे। यहाँ NIMS university है, ये जयपुर राजस्थान में सिचुएटेड 2008 की यूनिवर्सिटी है। इन्होंने पहले ही बता दिया है कुछ कुछ चीज़ें। देखो यार ये बहुत सारे कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं। MBA में ये बच्चे गए हैं 1 करोड़ के पैकेजेस पे, है ना, MBA में, बीटेक में नहीं गए हैं। हालांकि हम तो यहाँ टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं। बीटेक में ये संकेत पटेल है जो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से सीनियर डेवलपर बना है, प्लेस्ड हुआ है अच्छे पैकेज पे। इसके अलावा बाकी ये आप देखेंगे तो भाई बीबीए की हैं, डॉक्टरेट लेवल के इन्होंने बताए हुए हैं। तो ये फोटो है वो ले ली थी हमने, कोई बात नहीं। यहाँ पे हाँ यूजीसी से ये एफिलेटेड है क्योंकि भाई ऑब्वियसली बात है इनको यूनिवर्सिटी हुआ दर्जा हो गया है तो यूजीसी प्रोवाइड कराता है। 2008 के एक्ट में, NIMS act में ये सिचुएटेड स्टैब्लिश्ड हुए थे जयपुर राजस्थान में। ये सारी चीज़ें बताई हैं। 500 से ज़्यादा ये कोर्सेज कंडक्ट कराते हैं अलग अलग फील्ड में, चाहे वो मेडिकल हो, इसीलिए सबसे पहले लिखा है क्योंकि मेडिकल नाम ही है NIMS, national institution of medical sciences, ठीक है। तो मेडिकल, डेंटल, फार्मेसी, पैरामेडिकल, है ना, इसके अलावा physiotherapy, nursing, allied health sciences, ये इंपॉर्टेंट थे इनके। फिर इसके बाद इन्होंने इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी, एडवांस साइंसेज वगैरह, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट, लॉ के सारे कोर्सेज कंडक्ट करवाना चालू कर दिया। तो हम फिलहाल किसकी, बीटेक की बात करेंगे, इंजीनियरिंग की बात करेंगे, कौन कौन से प्रोग्राम ऑफर करेंगे, तो ये सारे प्रोग्राम ही ऑफर करते हैं। इसमें कुछ अच्छे प्रोग्राम्स भी हैं, जैसे अगर हम बात करें तो सिविल तो सारे में होता है, इन्होंने आर्किटेक्चर की जगह कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग को यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। इसके अलावा डेटा साइंस, कंप्यूटर इंजीनियरिंग तो चल ही रही है आजकल सब जगह, electrical, electronic, food and agriculture engineering, food and agriculture engineering इन्होंने अलग से स्पेसिफाइड करके, हाँ ये हर जगह मौजूद नहीं होती। इसके अलावा ये मैकेनिकल एंड एरोस्पेस इंजीनियरिंग, मतलब एरोस्पेस पर ये काम करने वाले। Petroleum and chemical engineering, chemical तो आजकल मिल जाती है पेट्रोलियम के साथ, है ना। फिर रोबोटिक्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये कुछ कुछ इन्होंने नए इनोवेशन या नई ब्रांचेस इंक्लूड करी हुई हैं जो बच्चे चाहते हैं, प्रेफर कर रहे हैं और इसीलिए टारगेट कर लेते हैं। तो अगर आप भी टारगेट कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं या कोई और कॉलेज टारगेट कर रहे हैं, कौन सा बेस्ट आपके लिए होगा इसमें कन्फ्यूज़न है और कोई बताने वाला नहीं है, तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा, आपके लिए हम बताएंगे क्या बेस्ट हो सकता है। चलिए, एलिजिबिलिटी के लिए बीटेक करना है तो आपको पता ही होगी, एलिजिबिलिटी मिनिमम ट्वेल्थ पास की है, बारहवीं पास होना ज़रूरी है, पीसीएम हो और पचास प्रतिशत के मार्क्स हो मिनिमम, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो, और बाकी रिजर्व कैटेगरी में पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है। इसके बाद आप एलिजिबल होते हैं किसके लिए, एग्जामिनेशन के लिए। तो एग्जामिनेशन अलग अलग लेवल के होते हैं, सेंट्रल यानी कि नेशनल लेवल के होते हैं, जेईई मेंस वगैरह, ठीक है, स्टेट लेवल के अलग अलग होते हैं और कुछ यूनिवर्सिटी लेवल के होते हैं। तो भाई यहाँ पर चूंकि प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, यूनिवर्सिटी है, उसका अलग एग्जामिनेशन होता ही है, लेकिन इसके अलावा वो नेशनल लेवल के जेईई मेंस पे भी अगर अच्छे मार्क्स हैं तो उसको भी काउंट करके आपको एडमिशन यहाँ पे प्रोवाइड करा देते हैं। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ये याद रखिएगा आप, ठीक है, कैसे एडमिशन होगा। अब फीस स्ट्रक्चर, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्यों फीस स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ चूंकि प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, नाम बहुत अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, फैसिलिटीज़ अच्छी प्रोवाइड कराते हैं, कोर्सेज बहुत सारी, हाँ वैरायटी ऑफ कोर्सेज ही प्रोवाइड कराते हैं, तो इन सारी चीज़ों के कारण इनको क्या है कि फीस स्ट्रक्चर बढ़ाने में कोई बड़ी बात इनके लिए नहीं होती और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन अपना खर्चा ऐसे ही निकालता है, तो इनकी फीसेस थोड़ी सी हाई हो जाती हैं। आपने देखा होगा यहाँ पीछे आप देख ही पा रहे होंगे, डेढ़ लाख से पाँच लाख रुपए प्रतिवर्ष के कोर्सेज हैं ये बीटेक के जो ये कंडक्ट कराते हैं। तो भाई अगर हम अफोर्ड कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाते तो ज़रूरी नहीं है कि हम कर ही लें, और ऐसे हिचकिचाने की बात भी नहीं है। अगर इसको हम मान रहे हैं कि नहीं कर पाते हैं तो ये सच्चाई है, क्योंकि भारत में maximum middle class family belong करती है और जिनकी साल भर का ओवरऑल अगर हम देखें तो हाँ इनकम ही कितनी होती है, दो तीन लाख पाँच लाख की। अब उसमें हम दो तीन लाख पाँच लाख एक बच्चे पे खर्च कर देंगे उसकी पढ़ाई के लिए, तो बाकी की फैमिली को कहाँ जाएंगे लेके, है ना। सो ये एक समस्या हो जाती है जिसके कारण बच्चे अच्छी अच्छी एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पाते। और आपके साथ ये समस्याएं हैं, आप देख रहे हैं कि एक नॉमिनल फीस वाला स्ट्रक्चर मिल, मिल जाए मेरे को, कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी हो सकती है, कम फीस में भी अच्छा काम करा दे, तो ऐसी जानकारी जानना चाह रहे हैं तो नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म मिल जाएगा जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे भी हम बताएंगे क्या बेस्ट आपके लिए हो सकता है। चलिए यहाँ हमने फीस स्ट्रक्चर की बात कर ली। फीस स्ट्रक्चर के बाद एक इंपॉर्टेंट फीचर आता है प्लेसमेंट। जी हाँ, प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट है और सबसे पहले ही पेज पे हमने देखा था कि कुछ एक करोड़ तक के इनको प्लेसमेंट हुए हैं, लेकिन वो इंजीनियरिंग में नहीं हुए हैं, याद रखिएगा। हाँ जी, इंजीनियरिंग की हम स्पेसिफिक बात कर रहे हैं तो उसकी भी बात ज़रूरी है। प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स अगर देखें तो भैया यहाँ आप देखें हाईएस्ट दस लाख का पैकेज इनका गया हुआ है।
और ऑन एन एवरेज चार लाख के पैकेज पे ये हैं। तो अगर हम इतना अफोर्ड कर रहे हैं, इतना खर्च कर रहे हैं, उसके बाद ऑन एन एवरेज हमें चार, क्योंकि हर किसी को हाईएस्ट पैकेज तो नहीं मिलेगा ना, मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। ऑन एन एवरेज पैकेज पे ये बात करें तो चार लाख रुपए अगर हमें सालाना मिल रहे हैं, प्लेसमेंट हो रहा है, उसके बेसिस पे अगर हम इतना खर्च कर रहे हैं तो क्या वो मेरे लिए रिटर्न होगा बराबर या नहीं होगा, ये सोचने वाली बात है। और इन सब चीज़ों के बाद आपको फैसला लेना है कि क्या हम जो टारगेट कर रहे हैं वो सही है या नहीं है। और कंफ्यूजन है तो हम हैं आपके लिए, है ना। नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म ज़रूर फिल कर दीजिएगा। आगे हम बात करेंगे टॉप रिक्रूटर की, जो कि भाई ये सब अच्छे अच्छे नाम आपको देखने को मिल जाएंगे। बिल्कुल इन्फोसिस हो गया, यहाँ पे कैपजेमिनी हो गया, ये सारे के सारे टेक महिंद्रा, टेकनीस तो मिल जाते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर ले, चूँकि अच्छा नाम शुमार है राजस्थान या जयपुर में, जयपुर अपने आप में ही पिंक सिटी के नाम से मशहूर है, घूमने लायक बहुत सारी चीज़ें हैं, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर में कम्पीट ये आपकी कर देती है यूनिवर्सिटी। आप देखेंगे तो इंफ्रास्ट्रक्चर इनका बहुत ही लश ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। देखो कितना बढ़िया वादियों घटाएं पीछे पीछे आप देखें तो पहाड़ है, ये ग्रीन कैंपस है, सारी चीज़ें प्रॉपर व्यवस्था है। तो इन सारी चीज़ों से भी लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं। इन सारी चीज़ों के अलावा कुछ फैसिलिटीज़ ये प्रोवाइड कराते हैं। हालांकि ये सारी फैसिलिटीज़ जो है वो बेसिक फैसिलिटीज़ होती है जो किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट होती है, इनके बिना आपको शायद दर्जा ही ना मिले यूनिवर्सिटी का। तो ये सारी चीज़, चाहे वो लश ग्रीन कैंपस हो, सिक्योरिटी की व्यवस्था हो, library, shopping centre, ATM, bank वगैरह, ये ज़रूरी है यूनिवर्सिटी है तो आप। और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, हॉस्टल फैसिलिटी, ये सारी तमाम व्यवस्थाएं जो है वो एक यूनिवर्सिटी के लिए अनिवार्य है। तो इन्हीं का तो पैसा लेते हैं ये। बस भैया इन सब चीज़ों के बाद कुछ अवार्ड्स इन्होंने बताए हैं जिनके बेसिस पे ये हाँ अच्छे मानते हैं अपने आप को। लेकिन ये सारे अवार्ड्स जो पीछे देख रहे हैं आप, ये मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन ने इन्हें प्रोवाइड नहीं करे हुए, सारे के सारे ये प्राइवेट इंस्टीट्यूशन वाले हैं मैक्सिमम, जिसके कारण हम इनको मान्य नहीं मानते, यानी बहुत अच्छा ऐसा नहीं कहते। अगर गवर्नमेंट इसको इंस्टीट्यूशन आपको ऐसे कुछ प्रोवाइड करती है अवार्ड्स या फिर रैंकिंग, तो वो ज़्यादा मान्य की जाती है। खैर अगेन इन सारी चीज़ों के बावजूद भी हम NIMS की बात कर रहे थे और अच्छे इंस्टीट्यूशन में राजस्थान में इसका नाम आता है, तो अगर आप भी फोकस कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो था। अगेन अगर आप इसके अलावा कोई और जानकारी चाह रहे थे या कोई और कॉलेज को फोकस कर रहे हैं या अपने लिए जानना चाहते हैं कि बेस्ट क्या होगा, तो नीचे profile analysis form fill up कर दीजिएगा और आपकी प्रोफाइल के आधार पर हम बताएंगे क्या बेस्ट होगा आपके लिए। भाई ऐसी जानकारी कॉलेजेस की, कोर्सेज की हम प्रोवाइड करते ही रहते हैं, तो अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel. And do not forget to like, share and subscribe.